हेलो दोस्तों, जैसा आप देख पा रहे हैं कि आज से चार दिन पहले UGC NET का रिज़ल्ट जारी किया गया था और उस रिज़ल्ट को जारी करने के बाद बहुत सारे स्टूडेंट जिन्होंने नेट और जेआरएफ क्वालिफाई किया, लेकिन कई ऐसे स्टूडेंट थे जो क्वालिफाई नहीं कर पाए और उनमें भी कई स्टूडेंट ऐसे थे जो पिछले कई सालों से UGC NET के एग्ज़ाम दे रहे हैं पर क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं। और कई ऐसे हैं जो नेट तो क्वालिफाई कर रहे हैं असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, लेकिन जो जेआरएफ है वो नहीं कर पा रहे हैं। तो आज का वीडियो उन्हीं लोगों को ध्यान में रख के बनाया गया है जो बार बार नेट एग्ज़ाम में फेल हो रहे हैं या फिर जेआरएफ क्लियर नहीं कर पा रहे हैं। तो इस वीडियो में आपको क्लियर किया जाएगा कि कैसे आप एग्ज़ाम में तैयारी करें और एक ही बार में अपना नेट क्लियर करें। बेसिकली मेरा सब्जेक्ट है वो कॉमर्स है तो यहाँ पे मेनली बात होगी कॉमर्स की, लेकिन आज केवल पेपर वन जो कि टीचिंग एप्टीट्यूड के बारे में है, उसकी बात होगी, उसकी प्रिपरेशन कैसे की जाए तो उसके रिलेटेड ये वीडियो रहेगा। तो अदर जो भी जिनके भी सब्जेक्ट है वो भी ये वीडियो देख सकते हैं। ये पूरी तरीके से उन लोगों के लिए है जो नेट या तो क्लियर नहीं कर पा रहे हैं कई टाइम से, या जिनका फ़र्स्ट अटैम्प्ट है नेट का, या फिर उन लोगों का जो कई बार नेट क्लियर कर चुके हैं लेकिन जेआरएफ जिनका क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं। तो बाकी लोगों के लिए वीडियो नहीं है, सिर्फ इन लोगों के लिए वीडियो है। तो आगे हम बताएँगे आपको कि कैसे नेट को लिए प्रिपरेशन की जाए, तो आप इस वीडियो में बने रहें। बेसिकली क्या होता है कि जब आप नेट का एग्ज़ाम देने वाले होते हैं तो कुछ गलतियाँ कर दी जाती है। जैसे सबसे पहले तो एग्ज़ाम पैटर्न की बात की जाती है, तो इसमें दो पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन के अंदर फिफ्टी क्वेश्चन आते हैं और उनके हंड्रेड मार्क्स होते हैं, और सेकंड होता है पेपर टू, उसके अंदर हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं टू हंड्रेड मार्क्स के लिए। तो पहली जो मेजर प्रॉब्लम ये रहती है, अगर कॉमर्स वाले स्टूडेंट की बात करूँ तो फर्स्ट पार्ट को बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं। वो ये मानकर चलते हैं कि फर्स्ट पेपर का तो सिर्फ फिफ्टी क्वेश्चन आएगा, मेन तो सेकंड पार्ट है। लेकिन वो ये चीज़ नहीं समझते कि एग्जाम में वेटेज है टू इस टू वन का रेशियो है। मीन्स अगर सौ क्वेश्चन आ रहे हैं टू हंड्रेड मार्क्स के मेन सब्जेक्ट के, तो फिफ्टी क्वेश्चन उनके फर्स्ट पेपर के अंदर जो टीचिंग एप्टीट्यूड है उसके क्वेश्चन आ रहे हैं, तो वो इसको इग्नोर करते हुए चलते हैं। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो उन लोगों के लिए है जिनका कॉमर्स का पोर्शन स्ट्रॉन्ग होता है, लेकिन अगर आप देखा जाए, अगर आप फर्स्ट पेपर नहीं करते हैं अच्छे से तैयार, तो आपका जेआरएफ तो क्लियर करना लगभग नामुमकिन हो जाता है। और कई स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको ये लगता है कि हमारा कॉमर्स का पोर्शन बहुत स्ट्रॉन्ग है, वो सीए बैकग्राउंड से होते हैं या अदर कोई प्रोफेशनल कोर्स से होते हैं, तो उनको लगता है कि हमारा मेन सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग है, हमें ज़रूरत नहीं है, हमारा असिस्टेंट प्रोफेसर निकल जाएगा। लेकिन क्या होता है कि जैसा इस बार भी कई स्टूडेंट से सुनने को मिला कि मेन पेपर में स्टेटिक्स का पोर्शन हार्ड रहा। तो अगर आपको मेन सब्जेक्ट में हार्ड क्वेश्चन आ जाते हैं तो फिर आपका पास होना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ये भी इशू रहता है। इसलिए ये होता है कि अगर आपको क्लियर करना है तो आपको पहले स्मार्ट स्टडी करनी पड़ेगी पेपर वन की। अगर आप पेपर वन को तैयार नहीं करते हैं तो आपके चांस कम हो जाते हैं एग्ज़ाम को क्लियर करने की। और जेआरएफ तो मान के चलिए कि लगभग नामुमकिन है अगर आप फ़र्स्ट पेपर की तैयारी नहीं करते। तो आज हमारा पूरा फोकस रहेगा, वो पेपर वन पे रहेगा कि कैसे तैयारी करें, कौन सी बुक्स को रेफर करें, कहाँ से स्टडी करें। मेन होता है कि पेपर वन अगर आप अच्छा कर लेते हैं तो आपसे जो पेपर सेकंड आता है तो वो आप आराम से कर पाते हैं। और अगर ये होता है कि पेपर वन आपका ख़राब हो जाता है, उसके बाद आप जब पेपर सेकंड में बैठते हैं तो आप पे और ज़्यादा प्रेशर आ जाता है। और पेपर सेकंड के अंदर ज़्यादा सब्जेक्ट होते हैं, जिनके अंदर आपको अलग अलग क्वेश्चन होते हैं और उनमें फिर आपको कन्फ्यूज़न बढ़ता है, पेपर हार्ड आ जाता है तो फिर आपके छः महीने ख़राब हो जाते हैं। बहुत से स्टूडेंट थे जिन्होंने असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्ज़ाम दिए थे और अब जिनका नेट का एग्ज़ाम दिया और वो क्लियर नहीं कर पाए। अब उनके ये इशू आ रहा है कि उनके मार्क्स तो अच्छे आ रहे हैं असिस्टेंट प्रोफेसर एग्ज़ाम में, लेकिन अब जो नेट का रिज़ल्ट आया है वहाँ उनके क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं। तो ये जो एग्ज़ाम दिया था असिस्टेंट प्रोफेसर का, ये सब बेकार हो गया। और फिर से जो गवर्नमेंट द्वारा आरपीएससी ने कहा है कि एक हज़ार पोस्ट पे फिर से वैकेंसी आएगी। और अब ये है कि ये वैकेंसी आएगी तो उसके लिए भी अब यही मान के चलिए कि नेक्स्ट अटैम्प्ट में अगर आप क्लियर नहीं करते नेट तो वो वैकेंसी बेकार हो जाएगी। तो अब जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, अब तक जो फेल हुए हैं, उनका जो तरीका था वो शायद गलत हो सकता है तैयारी करने का। तो आज सही तरीका पेपर वन के लिए इस वीडियो में बताया जा रहा है। तो आप ये तरीका फॉलो कीजिए और आप देखिए आपका रिज़ल्ट पॉजिटिव आपको ज़रूर मिलेगा। तो आगे हम बात करते हैं पेपर वन में क्या सब्जेक्ट में क्या क्या टॉपिक है और कैसे कैसे उनकी तैयारी करनी है, किसको प्रायोरिटी देनी है, किसको एग्ज़ाम टाइम के लिए रखना है और कैसे तैयारी करनी है, कौन सी बुक से करनी है, वो आपको हम बताते हैं। तो चलिए अब हम पहले इनके सब्जेक्ट को देखते हैं। आपके सामने पेपर वन जो कि रिसर्च एंड टीचिंग एप्टीट्यूड है, उसको लेकर टेन चैप्टर है, वो आपके सामने दिए हुए हैं। इसमें जो चैप्टर टेन है, इसके दो पार्ट है और बाकी सब ये दिया हुआ है। तो आपको चैप्टर वन आप देख रहे हैं, टीचिंग एप्टीट्यूड है, सेकंड चैप्टर है रिसर्च एप्टीट्यूड, थर्ड है कॉम्प्रीहेंशन, फोर्थ है कम्युनिकेशन, फिफ्थ चैप्टर है mathematical reasoning and aptitude, sixth है लॉजिकल रीजनिंग, सेवन्थ है डाटा इंटरप्रिटेशन, एट है इसके अंदर information and communication technology, ninth है people development and environment and tenth है इसके अंदर जिसके दो पार्ट है, ए पार्ट है हायर एजुकेशन एंड जो बी पार्ट है उसमें है गवर्नेंस, पॉलिटी।
and administration. तो ये टोटल देखा जाए तो इलेवन चैप्टर हो जाते हैं। तो इसके अंदर जो मेन प्रॉब्लम क्या रहती है स्टूडेंट की, कि जब वो तैयारी करने बैठता है तो वो बुक अगर ओपन भी करता है तो वो स्टार्ट करता है फ़र्स्ट चैप्टर से, जो कि एग्ज़ाम में वेटेज अच्छा रखता है, लेकिन जैसे ये कॉमर्स बैकग्राउंड का है तो उसका कोई यहाँ पे नॉलेज उसको होता नहीं है। दूसरा ये है कि आप किसी भी बुक से पढ़ लें, एमसीक्यू कुछ अलग ही आ जाते हैं मोस्टली, और ये है कि आपको नया कुछ देखने को मिलता है। वही सेकंड चैप्टर भी है, इसी टाइप का चैप्टर है, और जब तक आप मोस्टली तो ये रहता है कि दो चैप्टर पढ़ने के बाद इतने एग्जॉस्ट हो जाते हैं कि फिर आपको इजी चैप्टर भी समझ आने बंद हो जाते हैं। तो आज कैसे स्टडी की जाए वो आपके सामने हमने लिख रखा है कि प्रायोरिटी कैसे दी जाए। एग्जाम में क्वेश्चंस इन सभी चैप्टर से आते हैं और एक अच्छी बोलते हैं संख्या में क्वेश्चन आते हैं। तो मेन है आपको कैसे स्टडी करनी है, किसको पहले लेना है, किसको बाद में पढ़ना है, तो वो तरीका दिया है। अगर आप इजी सब्जेक्टिव चैप्टर की बात करें तो इसमें चैप्टर नंबर फाइव होता है मैथमेटिकल रीजनिंग एंड एप्टीट्यूड, जो कि सबसे इजी है इसके अंदर। उसके बाद आता है लॉजिकल रीजनिंग, उसके बाद आता है डाटा इंटरप्रिटेशन, ये एकदम इजी है जिसको आप आसानी से कर सकते हैं। फिर आता है चैप्टर थ्री कॉम्प्रिहेंशन, एक तरह का पैसेज बोल सकते हैं, उसी के अंदर से आपको आंसर देने होते हैं। और फिर आता है कम्युनिकेशन, एक नॉर्मल चैप्टर है और बिल्कुल ही आसानी से अगर आप एक बार इसको रीड करते हैं और एमसीक्यू की तैयारी करते हैं तो हो जाता है। और फिर आता है chapter number eight information and communication technology, इसमें थोड़ा इंटरनेट और जो भी है आपका कम्युनिकेशन डिवाइसेज, इनको लेके क्वेश्चन होते हैं, तो ये भी एक आसानी से याद होने वाले चैप्टर है। अब है मॉडरेट लेवल में। मॉडरेट लेवल की बात की जाए तो इसके अंदर आपका नाइन चैप्टर है। मॉडरेट लेवल की अगर बात की जाए चैप्टर की तो चैप्टर नंबर नाइन होता है। नाइन के अंदर है पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट। तो इसके अंदर मेन है कि आपका जो भी थोड़ा साइंस का पार्ट होता है जो आपने टेंथ तक किया है और थोड़ा सा सामाजिक का मिला के एक पार्ट होता है, आप एक बार पढ़ते हैं आपको क्लियर हो जाता है। थोड़ा बहुत साइंस का इसमें थोड़ा टफ पोर्शन आता है, लेकिन जो मैं बुक बताऊंगा वो इसके लिए बेस्ट है। वहां से अगर आप पढ़ेंगे तो ये आपको एक बार या दो बार आप पढ़ लोगे चैप्टर को, बस याद ना करके केवल एक बार रीडिंग कर लेंगे, उसके बाद आप करेंगे तो आपको लगभग समझ आ जाएगा। और उसके बाद है अगर आपको चैप्टर टेन में से लेना है तो आपका जो सेकंड पोर्शन है बी, इसको आप पहले उठाइए, क्योंकि ये पॉलिटिक्स को लेके है। मेन है कि आप डेली एक एक पार्ट पढ़िए। जैसे इसके अंदर कई बार हो गया प्रेसिडेंट हो गया, प्राइम मिनिस्टर हो गया, चीफ मिनिस्टर हो गया, तो डेली एक एक आप लेके पढ़िए इसको और उसके पावर देखते रहिए। आप इसको एक एक चैप्टर को एक एक हिस्सा करके पढ़ेंगे तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा किसकी क्या पावर है, क्या कुछ है। और उसके बाद जब आप समझ आ जाए तो आप फिर उसके बाद टेन ए को छेड़िए, हायर एजुकेशन सिस्टम। इसमें अलग आयोग बने हुए हैं, कैसे एजुकेशन सिस्टम लागू हुआ, कैसे कॉलेज, कैसे यूनिवर्सिटीज, डीम्ड यूनिवर्सिटीज इनके कंसेप्ट आए प्राइमरी एजुकेशन से। अलग अलग आयोग बने हुए हैं, कोठारी आयोग है या जिसके अंदर दूसरे और आयोग है, हंटर आयोग हो गया और और भी है सैंडलर आयोग। जो ये आयोग है उनके बारे में बताया गया है कि किसने क्या प्रशंसा दी थी जिसके हिसाब से स्थापना हुई। थोड़ा सा बोरिंग तो है, लेकिन अगर आप धीरे धीरे रीडिंग लेंगे तो आपको थोड़ा थोड़ा समझ में आएगा। आप अपने जैसे आप कॉलेज करके आए तो आप कॉलेज कैसे, कौन सा आयोग था जिसने दी थी, और मेजर है उनके ईयर याद रखिए कि किसके कहने पर ऐसे कॉलेज खुला, कौन से में डीम्ड यूनिवर्सिटी है उस ओपन हुई, और फिर कौन सा था जो प्राइमरी एजुकेशन के लिए था। तो आप ये समझ समझ के अपने एजुकेशन से जोड़ते हुए, कनेक्ट करते हुए पढ़ेंगे तो आपको ज़्यादा क्लियरिटी आएगी। और उसके बाद है कि अगर हर चैप्टर की बात की जाए तो ये चैप्टर आप ये है पहले तो बिल्कुल भी अपना दिमाग मत फंसाइएगा इसके अंदर, क्योंकि मेन क्या है कि ये चैप्टर जो मेन है एग्जाम से दो या तीन दिन पहले ही आप जो बुक है मैं बताऊंगा उससे आप पढ़िएगा। और मेन है पहले चैप्टर नंबर सेकंड कीजिएगा क्योंकि वो थोड़ा सा इजी है और थोड़ा समझ में आ जाएगा, और फिर चैप्टर नंबर वन कीजिए आप। मेन है एक बार हल्की सी रीडिंग लीजिएगा और फिर जो पीछे इनके एमसीक्यू है बुक बताऊंगा उसमें से, वहां से एमसीक्यू को आप दो या तीन बार, लगभग डेढ़ सौ दो सौ एमसीक्यू होंगे तो आप वो एमसीक्यू कर लीजिएगा। और मोस्ट प्रोबेबली है कि आप उसके अंदर सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट जो इन दोनों चैप्टर के अंदर से कवर कर जाएंगे, बाकी हंड्रेड परसेंट तो नहीं हो पाएगा। लेकिन ये है कि आपको थोड़ा, अगर आप इस हिसाब से करेंगे तो बाकी चैप्टर इतने स्ट्रोंग हो जाएंगे कि आपके अगर हंड्रेड मार्क्स है तो आप उसमें भी सेवेंटी फाइव एटी के मार्क्स के करीब क्लियर कर पाएंगे आराम से, कोई इशू नहीं होगा, सेवेंटी फाइव आराम से बन जाएंगे, जो अच्छा स्कोर है। क्योंकि मोस्टली ये देखा है सेवेंटी मार्क्स से बिलो ही रहता है कॉमर्स स्टूडेंट का, तो ये एक अच्छी तरीका है। और उसके अंदर ये है कि आप इनको जो पहले दो चैप्टर इनको एक एग्जाम से एक दिन या दो दिन पहले ही आप कीजिए, बाकी मत छेड़िए इनको, क्योंकि अगर आप इनको लेके बैठ गए तो फिर ये आपको लेके ही बैठ जाएगा और आपके अदर चैप्टर रह जाएंगे। इन दो चैप्टर को इसी तरह कीजिए। चैप्टर नंबर थ्री है कॉम्प्रिहेंशन, उसका बहुत ही ईजी तरीका ये है कि डेली एक दो एक दो पैसेज आप, जैसे ही मैं बुक बताऊंगा उससे आप करते जाइएगा और आपको एकदम क्लियरिटी आ जाएगी। आपको इस चैप्टर को तो टुकड़े में ले लेके चलना है, डेली एक एक पैसेज कर लिया, दो पैसेज कर लिए, मोर देन इनफ है मेन। और उसके बाद यही है कि अगर आप ऐसे चलेंगे तो आपको क्लियरिटी आएगी। बाकी ये है कि किस तरह इन चैप्टर को लेना है तो आप पहले लीजिए इजी चैप्टर जो है वो आप एक मंथ पहले भी कर सकते हैं, लास्ट में एक दिन के लिए, जैसे इजी वाले हैं तो आप इनको दो घंटे में रिवाइज कर सकते हैं। शुरू के ये छह चैप्टर बताए हैं, एक बार आप कर लें तैयारी। इसमें फिर ये है कि मॉडरेट लेवल है, उसको आपको एक या दो बार पढ़ना होगा, उससे आपको क्लियरिटी आएगी और हार्ड वालों को लास्ट के लिए छोड़ दीजिए। क्योंकि अगर आप पहले ही पढ़ के इनको छोड़ भी देंगे, कैसे ही पढ़ लेंगे, पीछे वाले चैप्टर दूसरे हैं, वो तैयार नहीं होंगे। और ये भी है कि लास्ट में अगर आप नहीं पढ़ के जाएँगे तो ये यूजलेस है, आप कुछ याद नहीं आएगा एग्ज़ाम में। सेम क्वेश्चन तो आप सोच के मत चलिएगा कि आपको सेम टू सेम क्वेश्चन मिल जाएगा वर्ड टू वर्ड वो अपने तरीके से बनाएँगे और फिर आपसे हो नहीं पाएगा। तो आप उसको उसी वे में लेके चलिएगा। अब बात आती है कि आपको कैसे तैयारी करें, कौन सा सब्जेक्ट मटेरियल यूज़ करें, कैसे करें। तो इसके अंदर है कि पहला जो बताया गया स्टडी मटेरियल तो आपको सबसे बढ़िया बुक बताएँगे, बहुत सारी बुक्स आपको बोलेंगे अलग अलग टीचर है और है, वो आपको अपनी बुक्स आपको चेपने की कोशिश करते हैं कि हमारी बुक्स हम टीचर हैं, इस प्लेटफॉर्म पे है, हमारी बुक ले लीजिए, क्लियर हो जाएगा। जो वो टीचर भी क्लियर कहाँ से करके आए हैं, जिस बुक को सब रेफर करते हैं, जो भी टीचर अब तक इसके अंदर आए हैं नेट में क्लियर करके तो अगर किसी ने बुक रेफर की है तो वो की है teaching and research aptitude by K V S Madan sir. जो K V S Madan sir की बुक है, आपको वो ही फॉलो करनी है, दोनों हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों के स्टूडेंट के लिए ये बुक आती है। आप चाहे तो अपने लोकल मार्केट से आप परचेज कर सकते हैं, अगर वहाँ मिल जाए तो सबसे बढ़िया है। अगर आपको नहीं मिलती है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा अमेज़न और फ्लिपकार्ट पे, आपको अगर वहाँ से लेनी हो तो आप वहाँ से ले सकते हैं। लेकिन कोशिश कीजिएगा कि लोकल मार्केट से आप ले तो आपको जो है आसानी से जल्दी मिल जाएगी वो बुक। और सेकंड होता है कि कुछ चैप्टर ऐसे हैं जैसे रीजनिंग के अंदर है, मैथमेटिकल रीजनिंग है और हो गया, या लॉजिकल रीजनिंग का पार्ट ले लें तो उसके अंदर क्या होता है कि कुछ ऐसे पार्ट है जो आपको बुक से समझ नहीं आएँगे। अगर एक बार आप करने डायरेक्ट जाएँगे तो उसके लिए है यूट्यूब पे आप आइए। यूट्यूब के ऊपर आपको बहुत सारे एजुकेटर है जो स्मॉल स्मॉल पार्ट में वीडियो बनाते हैं, जैसे इंडियन लॉजिक का टॉपिक हो गया और कई और टॉपिक हो गए, तो आप एक बार उनके वीडियो देख लीजिए। आप यूट्यूब यूज करते हैं उसका थोड़ा सा बेनिफिट लीजिए, क्योंकि कंप्लीट वीडियो मिले ना मिले, लेकिन कई टीचर ऐसे हैं जिनका इंडियन लॉजिक पढ़ाने का तरीका या अदर ये रीजनिंग पढ़ाने का तरीका है बहुत अच्छा तरीका है। और एक बार अगर आप वहां से समझ के आ जाते हैं फिर ये बुक बहुत बढ़िया है। इसमें अंदर आपको प्रैक्टिस करने, अगर आपको समझ में आ गया थोड़ा सा तो उसके बाद यहाँ पे एक्सरसाइज करने के लिए आपको बहुत सारा मटेरियल जो है क्वेश्चन वो मिल जाएंगे, जो कि मोर देन इनफ है। इसके अलावा किसी नोट्स को, किसी बुक को, किसी टीचर और कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। ये बुक अगर आप ले लेते हैं तो इससे आगे कुछ भी नहीं है। तो इतना है, अगर आप ये फॉलो कर लेते हैं तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं आती। मेन यही इशू रहता है कि जो कॉमर्स बैकग्राउंड के होते हैं उनको जो उनके सीनियर होते हैं किसी से राय लेते हैं तो वही बोलते हैं कि मेन सब्जेक्ट का फोकस कर लीजिए। फर्स्ट चैप्टर आप फर्स्ट जो है आपका पेपर वो आपसे नहीं होगा इतना स्ट्रॉन्ग। और यही यहाँ पे ही दिक्कत खा जाते हैं कि आपका अगर किस्मत अच्छी है तो सेकंड पेपर आपके लेवल का आ जाता है और आप कर जाते हैं, लेकिन अगर आपकी किस्मत काम नहीं करती और पेपर हार्ड आता है सेकंड का तो आप डायरेक्ट फेल होते हैं, उससे कोई आपको बचा नहीं पाता। इसलिए ये है कि आप ये मत भूलिए कि ये टू इस टू वन का रेशियो लेके चल रहा है। अगर आपने फर्स्ट पेपर का ध्यान छोड़ दिया तो आप ये मानिए आप 67% के लिए जा रहे हैं एग्जाम देने के लिए, क्योंकि रेशियो टू इस टू वन है। आप ये मत सोचिए कि ज़्यादा उससे आएगा ये आएगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। आपको अगर जे आर एफ क्लियर करनी है, नेट क्वालिफाई करना है तो आप 100% के लिए जाइए। इसके अंदर जो फर्स्ट पेपर है इसमें दो चैप्टर शुरू के हार्ड है, तो उसमें अपने आप को एडजस्ट मत होने दीजिए। पहले आप बाकी चैप्टर कीजिए, क्योंकि सबसे क्वेश्चन आएंगे। ऐसा नहीं है कि इन दो चैप्टर में ही पूरा बुक आ जाएगा। ये हार्ड है लेकिन आप कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, आप यहाँ पे थोड़ा गैस भी कर सकते हैं। अगर आप पढ़ के जाते हैं उसके बाद भी नहीं आता, अगर आप पढ़ेंगे तो गैस करने में भी इजी होगा। बाकी इनको पूरा फोकस कीजिए। आप ये मत सुनिए कि किसी का कि आपका सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग है तो आपका आराम से हो जाएगा, आप फर्स्ट पेपर को छोड़ दिए सेकंड में लग रही हैं, कोई भरोसा नहीं है। इस बार भी कई स्टूडेंट बोल रहे हैं स्टेटिक्स का पोर्शन हार्ड आया कॉमर्स में, ये आया वो आया, परसेंट खराब कर दिए, यहाँ से चुकत गए, जे आर एफ से रह गए। तो वो आपकी गलती है कि आप अपने सब्जेक्ट पे ही फोकस कर रहे हैं। अगर आप आगे जाके असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम देंगे तो वहां भी आपको देखा जाए तो अगर 150 मार्क्स का आपका मेन सब्जेक्ट है तो 50 मार्क्स का राजस्थान जीके आएगा, और मेन सब्जेक्ट में तो सभी तैयारी करते हैं, ये मान के चलिए। अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड के, आपका जो डिफरेंस लाने का तरीका है वो यही होगा कि आपका राजस्थान जीके वहां स्ट्रोंग हो। सेम वही है कि यहाँ भी कॉमर्स में तो हर कोई कर लेगा जो देने आया नेट का एग्जाम, मेन जो डिफरेंस लाएगा वो लाएगा फर्स्ट पेपर, तो आप उसकी तैयारी कीजिए। अगर आप ये फॉलो करते हैं तरीका तो आपके डेफिनेटली आप अच्छा स्कोर करेंगे, इसमें कोई शक नहीं है। और इसके अलावा और कोई तरीका मेरे को लगता नहीं है कि वो काम आएगा। अगर आप ये तरीका फॉलो करते हैं बिल्कुल, उसके बाद आप टेंशन फ्री ही रह के आप अपने एग्जाम दीजिए और रिजल्ट आपको पॉजिटिव मिलेगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये आपने वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम इसके बाद सेकंड पेपर है जो कॉमर्स का है, क्योंकि ये तो मेन सभी के लिए है वीडियो, लेकिन वो स्पेसिफिकली इसके लिए आएगा कि कॉमर्स के अंदर जो सब्जेक्ट है, अलग अलग टॉपिक है, उनकी तैयारी कैसे करें, किसको प्रेफरेंस दे, कैसे तैयारी करें, क्या मेन मेन चीज़ है, कहाँ से स्टडी करें, वो भी हम बताएंगे। तो आप ध्यान रखिएगा। और अगर आपको फर्स्ट पेपर क्लियर करने के, अगर तैयारी करने के लिए जरूरी है तो आप पहले लीजिएगा ये KVS MADAAN की बुक, अपने लोकल मार्केट से मिल जाए तो बेस्ट है, अगर नहीं मिलती तो ऑनलाइन में आपको लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप जाके देख लीजिए और आप वहां से खरीद लीजिए। क्योंकि मेन जो तरीका बताया है उसी को फॉलो करते हुए चलिएगा, और जब आपका रिजल्ट आए तो आप इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको क्या चेंज मिला। आप इस प्रोसीजर को फॉलो कीजिए, उम्मीद करता हूं आप एग्जाम क्लियर कर पाएंगे। धन्यवाद।